नमस्कार मैं हूँ परविन पठान और बहुती स्वागत करती हूँ आपका समाचार इंडिया नियोज में आईए शुरू करते हैं आज की खबर कन्नोध में जिला अधिकारी ने तिर्वा मेडिकल कॉलेज ओचक निरिक्षण मुख्य चिकित्सा अधिक्षक को निर्देशित किया कि मरीजो क नहो कोई असुवीधा तिर्वा कोतवाली की लापरवाही का मामला आया सामने जिला अधिकारी रविंद्र कुमार तिर्वा मेडिकल कॉलेज का ओचक निरिक्षड कर मरीजों की समसिया सुन रहे थे तबी भगत पुर्व की रहने वाली मंजू अपने बेटे के पैर का प्लास्टर करवा कर निकल रही थी तबी जिला अधिकारी रविंद्र कुमार ने मंजू से पूछ दिया कि क्या हुआ तो उसने बताया कि मॉटर साइकल से पर तूट गया जिसका प्रातना पत्र तिर्वा कोतवाली पुलिस को दे दी गई लेकिन तब तक कोई पुलिस दुआरा कारिवाही नहीं की गई जिस पर अधिकारियों ने प्रातना पत्र दे कर अविलंब कारिवाही करने का आदेश दिया वही मेडिकल कॉलेज के मुख्य चकित्सक अधिक्षक को निर्देशित किया कि किसी भी मरीज को असुविधा नहोने दे रिपोर्ड वाई अनुप दूबे समाचार इंडिया निउस कन्नोट